नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairscloud में। तो दोस्तों, भारतीय सेना ने चार इजरायली heron drone को तैनात कर दिया है लद्दाख में और ये ड्रोन चीन की हर हरकतों पर नज़र रख सकता है, चाहे दिन हो या फिर रात। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, अब चीन की सेना लद्दाख सीमा के इस पार या उस पार भारत के खिलाफ कोई नापाक हरकत करेगी तो तुरंत पता चल जाएगा। भारतीय सेना को इजराइल ने ऐसे ड्रोन्स दिए हैं जिनके कैमरे, सेंसर्स और रडार किसी बाज की नज़र की तरह तेज हैं। इनका नाम herondrone है। भारतीय सेना ने चार हेरोन ड्रोन्स को लद्दाख सेक्टर में तैनात कर दिया है और अब ये आसमान से ही चीनी सेना की हर हरकतों का एक्सरे करते रहेंगे। चीन की हर गतिविधियों की जानकारी भारतीय सेना और इंटेलिजेंस को मिलती रहेगी। अप्रैल 2020 में चीन के साथ एलएसी पर हुए संघर्ष के बाद भारतीय सेना ने लद्दाख में सेना, हथियारों, विमानों, मिसाइलों की संख्या को बढ़ा दिया था और निगरानी के लिए सैटेलाइट की मदद ली जा रही थी, लेकिन अब ड्रोन्स की मदद मिलने से सर्विलांस और रिकॉन्सेंस में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। ये चारों ड्रोन लेह पहुंच चुके हैं। इजराइल से मिले चार herondrone अत्याधुनिक हैं। भारतीय सेना में मौजूद सभी ड्रोनों की तुलना में इनकी ताकत, इनकी क्षमता, उड़ान का समय सब कुछ बेहद ज़्यादा है। सबसे खास बात यह है कि इन ड्रोन्स को कोई किसी भी तरह से जैम नहीं कर सकता, यानी इनमें एंटी जैमिंग तकनीक लगी है जो पहले के ड्रोन्स की तुलना में ज़्यादा दमदार है। इन ड्रोन्स को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर के तहत मंगाया गया है ताकि देश की सुरक्षा को लेकर किसी भी तरह का समझौता न किया जा सके। herondrone को इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने बनाया है। यह एक medium altitude long endurance unmanned aerial vehicle है। herondrone एक बार हवा में उठा तो बावन घंटे तक उड़ान भरने में सक्षम है। यह ज़मीन से पैंतीस हज़ार फीट यानी साढ़े दस किलोमीटर की ऊंचाई पर बेहद शांति से उड़ता रहता है। इसे नियंत्रित करने के लिए ज़मीन पर एक ग्राउंड स्टेशन बनाया जाता है जिसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम होता है। यह ड्रोन किसी भी मौसम में उड़ान भरने में भी सक्षम है। herondrone में कई तरह के सेंसर और कैमरा लगे हैं, जैसे थर्मोग्राफिक कैमरा यानी इंफ्रारेड कैमरा जो रात में या अंधेरे में देखने में मदद करते हैं। इसके अलावा visible light airborne ground surveillance जो दिन की रोशनी में तस्वीरें लेता है, साथ ही इंटेलिजेंस सिस्टम समेत कई तरह के रडार सिस्टम लगे हैं। इस ड्रोन की सबसे बड़ी बात यह है कि ये आसमान से ही टारगेट को लॉक करके उसकी सटीक पोजीशन यानी आर्टिलरी टैंक या इंफ्रारेड सीकर मिसाइल को दे सकता है, यानी सीमा के इस पार से ड्रोन से मिले सटीक टारगेट पर हमला भी किया जा सकता है।
और इसके कम्युनिकेशन सिस्टम सीधे तौर पर ग्राउंड स्टेशन से संपर्क में तो रहते ही हैं, इसके अलावा इसकी संचार प्रणाली को सैटेलाइट के ज़रिए भी लिंक किया जा सकता है। इसके नेविगेशन के लिए pre programmed fully automatic navigation को चलाया जा सकता है या फिर मैनुअली आप रिमोट से इसे नेविगेट कर सकते हैं। इसका कुल वजन 250 किलोग्राम है। भारत में भेजे गए इजरायली heron drone का नाम ईगल या हार फाग है। हालांकि भारतीय सेना इसे अपना अलग नाम दे सकती है। अब आपका क्या कहना है इजराइल से मिले इन ड्रोन्स के बारे में कमेंट में ज़रूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाएं ताकि कोई भी मेरी वीडियो छूटे नहीं, सभी वीडियो पहुंचे आपके पास। धन्यवाद।